हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत करता हूं मैं सत्येंद्र सिंह आपका स्टडी पॉइंट में। सो फ्रेंड, मैंने लिए हैं हिंदी भाषा के सुपर थर्टी क्वेश्चन, जिसमें हम हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाएं कवर करने वाले हैं। फ्रेंड, मॉक टेस्ट की तरह मान के चलिए आज का सेशन, जो खुद को जांचे, जैसा कि आपको ऊपर स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, महत्वपूर्ण प्रश्न खुद को जांचे by study point. So friend, ऐसा समझ लीजिए जैसा आपका मॉक टेस्ट यहाँ पर चल रहा हो। थर्टी क्वेश्चन मैंने उठाए हैं, एक को एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड आज की वीडियो को। चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। मैं आपका दोस्त सत्येंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका स्टडी पॉइंट में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है, मध्यकालीन अरबी तथा फारसी साहित्य में भारत की भाषाओं के लिए किस शब्द का प्रयोग मिलता है? रेख्ता, दूहा, जबान हिंद या फिर हिंदी। सो फ्रेंड देखिएगा पहले क्वेश्चन का सही आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जबान हिंद। मध्यकालीन अरबी तथा फारसी साहित्य की यहाँ पर बात चल रही है, वहाँ पर भारत की भाषाओं के लिए जबान हिंद शब्द का प्रयोग किया जाता था। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देख लेंगे, क्वेश्चन नंबर टू, खालिक बरी किसकी रचना है? थोड़ा सा हम डीपली पहुंच गए हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, वीडियो स्किप नहीं करना, अंत तक वीडियो को देखना। चलिए, खालिक बरी किसकी रचना है? Option number A Khaliq Khalaq, B Rahim, C Amir Khusro, D Akbar. So friend यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो का आंसर मेरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अमीर खुसरो। तो अमीर खुसरो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा। चलिए आगे देखेंगे, नंबर तीन आया है, खड़ी बोली, खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम क्या है? कवि का नाम बताना फ्रेंड, जिन लोगों जिन्हें जिन्होंने खड़ी बोली में सर्वप्रथम हिंदी में रचना की थी। चलिए ऑप्शन है आपके पास जायसी, अमीर खुसरो, विद्यापति या फिर भारतेंदु। तो क्वेश्चन नंबर तीन का देखेंगे हम, सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर अमीर खुसरो। सो फ्रेंड, अमीर खुसरो ने ही खड़ी बोली हिंदी में सर्वप्रथम रचना की थी। ठीक है, चलिए वेरी गुड। चार देखते हैं, हिंदी के उद्भव का सही क्रम क्या है? आपको क्रम दिया हुआ है तो मैं यहाँ पर आपको डायरेक्ट आंसर बता दूंगा, क्योंकि वही आपके माइंड में रहना चाहिए, बाकी आप वरना फिर आप माइंड से डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। तो फ्रेंड देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है हमारा यहाँ पर सही आंसर। सही उद्भव क्रम जो है यहाँ पर पहले पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, उसके बाद अवहट्ठ।
चलिए, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? ऑप्शन देखिएगा फ्रेंड्स आपके सामने है। A Grierson, B Shyam Sundar Das, C Chandradhar Sharma Guleri या फिर डी, ऑप्शन नंबर डी हमारा भारतेंदु। देखिएगा फ्रेंड्स, फाइव का सही आंसर क्या हो जाएगा मेरा? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा, साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा था? रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, शिव सिंह सेंगर या फिर राहुल सांकृत्यायन। देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए यानी कि रामचंद्र शुक्ल ने। अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा था? रामचंद्र शुक्ल ने। चलिए नेक्स्ट है हमारा, अपभ्रंश की उत्तरकालीन अवस्था का नाम क्या है? पाली, प्राकृत, संस्कृत या अवहट्ठ? तो देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यानी कि अवहट्ठ। चलिए आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट हमारा है, शौरसेनी अपभ्रंश से किस भाषा का विकास हुआ? बिहारी, राजस्थानी, बांग्ला या फिर पंजाबी? आपने पढ़ा होगा फ्रेंड्स, जो शौरसेनी अपभ्रंश से राजस्थानी भाषा का विकास हुआ, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा राइट हो जाएगा। चलिए वेरी गुड। वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। जो लोग चैनल पर नए आए हैं बिना सब्सक्राइब किए ना जाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेंगे। अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के मध्य का समय क्या कहा जाता है? उत्कर्ष काल, अवसान काल, संक्रांति काल या फिर प्राकृत काल। सो फ्रेंड नाइन का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? संक्रांति काल। ध्यान दीजिएगा, अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के मध्य का समय क्या कहा जाता है? संक्रांति काल। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। वेरी गुड। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना है? सरहपाद, स्वयंभू, राजा मुंज या फिर पुष्पदंत। क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे तो फ्रेंड चंद्रधर शर्मा गुलेरी के अनुसार ऑप्शन नंबर सी यानी कि राजा मुंज हमारा राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी राजा मुंज।
चलिए आगे देखते हैं। अपभ्रंश को, फ्रेंड क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे। अपभ्रंश को प्राकृताभास हिंदी किसने कहा है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी, राहुल सांकृत्यायन, रामचंद्र शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। सो फ्रेंड ग्यारह का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? जाना पहचाना क्वेश्चन, तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि रामचंद्र शुक्ल ने अपभ्रंश को प्राकृताभास हिंदी कहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ चलते हैं। पंजाबी का विकास अपभ्रंश के किस रूप से हुआ है? महाराष्ट्री, मगधी, ब्राचड़ या फिर पिशाची। सो फ्रेंड देखेंगे बारह का हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डी यानी कि पेशाची। पंजाबी का विकास अपभ्रंश के पेशाची रूप से हुआ है। आपने अपभ्रंश ये पढ़ा होगा सब, तो वहीं से मैंने ये क्वेश्चन उठाए हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, एक दो क्वेश्चन जरूर इस टाइप से पूछ लिया जाता है एग्जाम में। चलिए आगे देखेंगे। बिहारी, बांग्ला, उड़िया और असमिया भाषाओं का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है? मगधी, अर्धमागधी, पैशाची या फिर शौरसेनी। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि मागधी। एक बार फिर से रिमाइंड रिवाइंड कर लेंगे इसको। बिहारी, बांग्ला, उड़िया और असमिया भाषाओं का उद्भव मागधी अपभ्रंश से हुआ है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। अर्धमागधी अपभ्रंश से किसका विकास हुआ है? पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, मराठी या फिर गुजराती। चौदह। सो फ्रेंड फोर्टीन नंबर का सही आंसर हो जाएगा हमारा पूर्वी हिंदी यानी कि ऑप्शन नंबर बी, पूर्वी हिंदी अर्धमागधी अपभ्रंश से ही विकसित हुई है। वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। क्वेश्चन थोड़ा सा लॉन्ग है, ध्यानपूर्वक समझ लेना फ्रेंड्स इसको। देखिएगा हमें जो सुमेलित करना है, इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। चार ऑप्शन दे देंगे, उसके आगे नेक्स्ट ऑप्शन दे देंगे, आपस में उनको मेल करना है। ठीक है, सूची नंबर वन में दिए हुए हैं अपभ्रंश कुछ, और सूची नंबर दो में भाषाएँ दी हुई हैं, है ना। तो हमें इसको सुमेल करना है। पहला दिया हुआ शौरसेनी, शौरसेनी का हमें करना है सुमेल, यानी कि किससे ये मेल खाएगा सेकंड नंबर की सूची से। सो हम देखेंगे शौरसेनी किससे खाएगा? असमिया से, क्योंकि शौरसेनी अपभ्रंश असमिया से रिलेटेड है, है ना। तो ये चला जाएगा दो नंबर पे। बी देखेंगे पेसाची, पेसाची किससे रिलेटेड है? नंबर सी यानी कि लहदा। सी देखेंगे मागधी किससे संबंधित है?
फ्रेंड यहाँ पर तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई, यहाँ पर गलत हो गया, मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। देखिएगा, जो शौरसेनी है वो किससे रिलेटेड है, यहाँ पर आप एक बार दोबारा से देख लीजिएगा, मैंने गलत बोल दिया। शौरसेनी रिलेटेड है मेरी राजस्थानी से, आपको क्लियर हो जाएगा। शौरसेनी मेरी राजस्थानी से रिलेटेड है, है ना। और बी देखेंगे हम, पेशाची किससे रिलेटेड है, पेशाची रिलेटेड है मेरा लहंदा से, ठीक है। सी देखेंगे, सी किससे रिलेटेड है, मगधी, मगधी किससे रिलेटेड है, असमिया से रिलेटेड है। और डी है अर्धमागधी, अर्धमागधी किससे रिलेटेड है मेरा, पूर्वी हिंदी से, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पर क्लियर कर दिया मैंने सब कुछ। तो यहाँ पर देखेंगे हम four three two one, option number B मेरा यहाँ पर राइट बन रहा है, है ना। तो फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर बी मेरा यहाँ से राइट हो जाएगा। आप इसको वैसे भी नोटबुक में नोट कर लीजिएगा ताकि आपको क्लियर हो जाए। चलिए very good. Question number sixteen देखते हैं हम। शौरसेनी अपभ्रंश से उत्पन्न भाषाएँ हैं। चार ऑप्शन फ्रेंड दिए गए हैं, मैं आपको केवल यहाँ पर राइट ऑप्शन बता देता हूँ ताकि आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाए, कंफ्यूज नहीं होना फ्रेंड। देखेंगे पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी और गुजराती, है ना। पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, पहाड़ी और गुजराती, यानी कि ऑप्शन नंबर बी, ये किससे रिलेटेड है, शौरसेनी अपभ्रंश से रिलेटेड है। ऊपर वाले क्वेश्चन में आया था ना, शौरसेनी का संबंध किससे है, राजस्थानी से। जैसे मैंने बताया था आपको ऊपर, ए शौरसेनी किससे रिलेटेड है, राजस्थानी से, ठीक है। इसी टाइप से इसमें पूछा गया है, तो आप डायरेक्टली यहाँ पर राजस्थानी पर जा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह क्लियर दोस्तों। चलिए सेवनटीन की तरफ चलते हैं। सिंधी भाषा का उद्भव हुआ है, सिंधी भाषा का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है ये आपको बताना है। सो फ्रेंड्स, हिंदी भाषा किससे रिलेटेड है, ब्राचड़ अपभ्रंश से रिलेटेड है, यानी ऑप्शन नंबर ए। एक बार आप रिवाइंड कर लीजिएगा इस वीडियो को ताकि अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। क्वेश्चन नंबर एटीन देखेंगे, अवधी का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है, शौरसेनी, पैशाची, मागधी या फिर अर्धमागधी। सो फ्रेंड अठारह का देखेंगे, यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, डी, यानी कि अर्धमागधी से ही अवधी का उद्भव हुआ है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कचहरियों में हिंदी प्रवेश आंदोलन का मुखपत्र किस पत्र को कहा जाता है? कवि वचन सुधा, समाचार सुधा वर्षण, हिंदी प्रदीप या फिर भारत मित्र। देखेंगे नाइनटीन का आंसर फ्रेंड यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भारत मित्र का ही सही आंसर हो जाएगा हमारा।
चलिए क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स हम यहाँ पर। नागरी प्रचारणी सभा का स्थापना वर्ष क्या है? Very important question friend. Nagari Pracharini Sabha का स्थापना वर्ष क्या है? अठारह सौ तिरानवे। आप डायरेक्टली याद रखेंगे क्योंकि आपको डायरेक्टली याद रहेगा तो ऑप्शन देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 1893 को नागरी प्रचारणी सभा का स्थापना वर्ष था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है हमारा, नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापकों में थे कौन कौन थे नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापकों में? चलिए ट्वेंटी वन का फ्रेंड देखेंगे सही आंसर। केवल आपको सही आंसर बताऊंगा मैं क्योंकि आप कंफ्यूज ना हो। शिव कुमार सिंह और बाबू श्याम सुंदर दास। शिव कुमार शिव कुमार सिंह और बाबू श्याम सुंदर दास नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक थे, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए मेरा राइट हो जाएगा। वेरी गुड। चलिए बाईस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं हम। काशी नागरी सॉरी काशी नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापकों में कौन नहीं है? चार ऑप्शन फ्रेंड आपके सामने है। अब मुझे बताना है कि इसमें से कौन नहीं है। काशी नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापकों में कौन नहीं है? तो तीन ऑप्शन तो मेरे यहाँ पर राइट थे, तो एक मुझे जो विषम है वही यहाँ पर छांटना है। तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं, ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर बाईस में नागरी काशी नागरी प्रचारणी सभा के संस्थापक बाबू श्याम सुंदर दास ये भी थे, डॉक्टर शिव कुमार सिंह ये भी थे और राम नारायण मिश्र ये भी थे, यानी कि तीनों ये संस्थापकों में थे। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर सही ऑप्शन मेरा क्या हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल, यानी कि रामचंद्र शुक्ल वो नहीं थे, इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन में जो आंसर है मेरा रामचंद्र शुक्ल पर मैं टिक लगा देता हूँ। चलिए वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर देखेंगे twenty three, Fort William College की स्थापना कब हुई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड, इसको भी आप स्टार कर लीजिएगा ट्वेंटी थ्री को। सो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? अट्ठारह सौ ईस्वी में। डायरेक्टली डायरेक्टली आप क्वेश्चन के आंसर पर जाएं तो बेटर रहेगा, ठीक है। ट्वेंटी थ्री का सही आंसर मेरा जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अठारह सौ ईस्वी। चलिए वेरी गुड, आगे देखते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ हुई? ये भी इसी से रिलेटेड है, लखनऊ, हैदराबाद, दिल्ली या फिर कोलकाता, है ना। चलिए तो आपको सबको पता होना चाहिए फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है, कलकत्ता में। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से राइट हो जाएगा। चौबीस क्वेश्चन हो चुके हैं, अगला क्वेश्चन चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस वर्ष सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में नियुक्त किया गया? महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस वर्ष सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में नियुक्त किया गया? उन्नीस सौ में, उन्नीस सौ तीन में, उन्नीस सौ छह या फिर उन्नीस सौ नौ में? ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो पच्चीस का आंसर देखेंगे हम। उन्नीस सौ तीन ईस्वी में महावीर प्रसाद द्विवेदी को सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में नियुक्त किया गया। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, संविधान सभा में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव किसने रखा था? छब्बीस फ्रेंड देखिएगा यहाँ पर डायरेक्टली आंसर पर जाएँगे हम। गोपाल स्वामी अयंगर ने संविधान सभा में हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव रखा था। ठीक है फ्रेंड, ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में हिंदी को मान्यता कब मिली? भारतीय संविधान में हिंदी को मान्यता कब मिली? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर चौदह सितंबर उन्नीस सौ पचपन। तो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास, यानी ऑप्शन नंबर बी, भारतीय संविधान में हिंदी को मान्यता चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को मिली। ज़्यादा नहीं पूछता, बस इतना पूछ लेता चौदह सितंबर, मतलब मंथ मंथ पूछता हूँ वहाँ पर, डेट और मंथ दिया हुआ होगा, आपको ज़्यादा डीपली जाने की ज़रूरत नहीं है। पर यहाँ पर दो ऑप्शन दिए हुए हैं, इसलिए हमें क्लियर करके चलना बिल्कुल। उन्नीस सौ उनचास में ही मान्यता दी गई। वेरी गुड। चलिए ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट देखते हैं हम। भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले किसने सुझाया? राजा राममोहन राय, महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ ठाकुर या फिर मदन मोहन मालवीय। ठीक है, ट्वेंटी एट देखते हैं हम। ट्वेंटी एट का फ्रेंड आंसर हो जाएगा यहाँ पर मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय ने ही भारतवर्ष के लिए हिंदी भाषा का नाम सबसे पहले सुझाया। वेरी गुड। चलिए सेकंड लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन की तरफ आ गए हम। भारतीय भाषाओं को भारतीय संविधान की किस अनुसूची में शामिल किया गया है? सात, आठ, नौ या फिर दसवीं। देखिएगा फ्रेंड, लगाइएगा आइडिया आप। ट्वेंटी नाइन का फ्रेंड सही आंसर हो जाएगा हमारा अष्टम, यानी कि आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। बहुत बढ़िया फ्रेंड, देखिएगा लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का। संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? चार ऑप्शन फ्रेंड, तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ चौवालीस, तीन सौ पैंतालीस या फिर तीन सौ छियालीस। सो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। टेस्ट के लिए क्वेश्चन है आपका, चीटिंग नहीं करनी, बुक का यूज़ नहीं करना, कोई गूगल पे सर्च नहीं करेगा। केवल यदि आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, नहीं आता है तो आप उसको देखकर याद कर लेना। ठीक है फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो कैसी अच्छी, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और जो लोग नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए चलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिएगा।